अच्छा, आज के video में हम एक बहुत ही कमाल के टॉपिक पे बात करेंगे, core Engineering के ब्रांच के बारे में बात करेंगे। core Engineering में अगर हम ले ले तो electrical engineering, mechanical engineering, civil engineering और Electronics Engineering, ये बेसिकली core Engineering ब्रांच है। और इसका स्कोप 2025, 2026 या 2030 तक कैसा होगा, इस पूरे video में हम इसी के बारे में बात करेंगे। देखो, जो लोग Engineering कर रहे हैं ना, चाहे वो बीटेक हो चाहे Polytechnic हो, ऑब्वियसली ये core Engineering ब्रांच बहुत इंपॉर्टेंट रोल नेशन के ग्रोथ में, करियर ग्रोथ में, सब जगह हेल्पफुल साबित होते हैं। तो चलिए video में आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि अगर फर्स्ट टाइम आप चैनल पे आए तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर video की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। अब बात करते हैं कि core Engineering ब्रांच के, के बारे में। देखो, सब लोग जो है ऑटोमोबाइल सेक्टर को ले लो, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में बहुत स्कोप है। हम लोगों को क्या लगता है ना ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में कि हम बेसिकली ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को समझ नहीं पाते हैं। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में ऑल तो बहुत स्कोप है, मल्टीपल स्कोप है। मतलब चाहे वो हीरो होंडा हुआ, चाहे मारुति सुजुकी हो गया, टाटा हो गया, एमजी हो गया, बहुत सारी ऐसी ऑटोमोबाइल सेक्टर की कंपनियां हैं जिसमें आपको अच्छा खासा स्कोप है और उसमें भी मल्टीपल स्कोप है। देखो, सर्विस बेस और प्रोडक्ट बेस दो टाइप की कंपनियां होती हैं। अभी सिनेरियो क्या हो रहा है, जब 2008-9 में रिसेशन आया था तो कंप्यूटर साइंस Engineering की डिमांड ख़त्म हो गई थी। बहुत लोगों से मैं बात करता रहता हूँ, ऑलरेडी बहुत लोगों से बात चलती रहती है और बात होती है तो मैं पूछता हूँ कि आपके कॉलेज में कितने लोग पढ़ रहे हैं Civil Engineering, कितने लोग Mechanical Engineering, आप खुद किस ट्रेड से हो। तो रेशियो निकल के पहले आता था कि सर हम Mechanical ले रहे हैं, हम Civil ले रहे हैं, हम Electrical ले रहे हैं। अब तो मैं सुनता ही नहीं हूँ, मैं खुद ही परेशान हूँ कि मतलब क्या हो गया लोगों में, जिससे भी मुख से सुनो कंप्यूटर साइंस Engineering। तो आने वाले टाइम में देखो, जब Mechanical में इंजीनियर्स ही नहीं बचेंगे, पाँच इंजीनियर दस इंजीनियर, Civil में कोई एडमिशन ही नहीं ले रहा है, Electrical Electronics को समझते ही नहीं है, तो जब पास आउट आप होगे 2026-27 तक जब चीज़ें आप करोगे तो नंबर ऑफ इंजीनियर्स ना, प्रोडक्टिविटी को बैलेंस चाहिए। प्रोडक्टिविटी को बैलेंस इन द सेंस कि जितने लोग नौकरी छोड़ रहे हैं उतने लोग मतलब नौकरी ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि बिना इंजीनियर्स के इंडस्ट्री प्रोसीड नहीं कर सकती, बिना इंजीनियर के इंडस्ट्री इतनी तेज़ी से आगे नहीं बढ़ सकती, बिना इंजीनियर के इंडस्ट्री में काम करना इतना आसान नहीं है। तो चीज़ें वहाँ कॉन्फ्लिक्ट होने लगती हैं। मतलब आपको लगेगा कि अरे यार सर क्या बोल रहे हैं, लेकिन मैं फैक्ट बता रहा हूँ। जो सर्विस बेस्ड कंपनी होती हैं और product based company, product based कंपनियों में कम जॉब होती है, सर्विस बेस्ड कंपनियों में ज़्यादा होती है। सर्विस बेस्ड कंपनी और प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी के अब थोड़ा सा मैं बता दूं कि जैसे कोई कंपनी है कार बना रही है, अब कार का जो पहिया है कोई और कंपनी उसके लिए काम कर रही है, थर्ड पार्टी वेंडर्स होते हैं, वो रहेगा। जैसे मारुति सुजुकी की गाड़ी है या टाटा की गाड़ी है, टाटा के जो पहिए है वो कोई और बना रहा है, उसके जो कवर है सीट कवर कोई और बना रहा है, उसके बाद पूरे सारे जो चीज़ें वो इकट्ठा करके टाटा असेंबल करके दे दे रहा है। तो उससे क्या होगा, बाहर मार्केट में भी जॉब जनरेट हो रही है, थर्ड पार्टी वेंडर्स में भी मतलब क्रेज हो रहा है, और ऑब्वियसली वहाँ से शायद आपका करियर एक समझदारी के लिए मैं बता रहा हूँ कि किस तरह से ये काम करते हैं। तो वहाँ पे जब चीज़ें कलेक्टिव होती है तो टाटा भी सोचता है कि चलो ठीक है, हम प्रोडक्ट डिलीवर करते हैं। अब हो यही रहा है, चाहे आप आईआईटी से हो, एनआईटी से हो, हर कंपनी में आईआईटीएन ही नहीं होते हैं कि सिर्फ आईआईटी वाले ही उस कंपनी में रहेंगे। एक बैलेंस रेशियो रखना पड़ता है आईआईटी, एनआईटी और जो टायर थर्ड कॉलेज के लोग होते हैं वो, क्योंकि कंपनी में IITian high paid salary job पे होते हैं, तो आईआईटीएन और एनआईटी को छोड़ करके भी बहुत सारे ऐसे टैलेंट होते हैं जो पढ़ते तो हैं टायर थर्ड कॉलेज से, बट वो बहुत टैलेंटेड होता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंटेड होते हैं। तो उनका माइंडसेट भी उसी तरह से काम करता है, उनके लिए भी चीज़ें भी उसी तरह से होती हैं। लेकिन हम आप उस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं, शायद हमें वो चीज़ें पता नहीं होती हैं, हमें वो समझ नहीं होता कि हम कैसे करें कैसे ना करें। तो जब तक हम उस चीज़ को समझेंगे नहीं और जब तक उस चीज़ को बैठ करके एक बार अपने बारे में सोचेंगे नहीं, तब तक करियर इसी तरह से जाएगा। देखो, जब हम पास आउट होंगे 2025-26 तक ना, तो होगा क्या, जो कंपनियां हैं उसमें वैकेंसी तो निकलेंगी, उतने इंजीनियर्स ही नहीं मिल पाएंगे Electrical, Mechanical, Civil के। जिस रेशियो से लोग एडमिशन लेना बंद कर दिए, कई कॉलेज में Civil Engineering बंद हो गई, कई में Mechanical Engineering बंद हो गई, तो रेशियो काफ़ी लंबा चल रहा है। जो core Engineering है ना, वो जैसे आप एक बॉडी, ह्यूमन बॉडी है, उसके अंदर हार्ट है, हार्ट पंपिंग कर रहा, पूरी बॉडी का एक सिस्टम है, उसी तरह से ये Engineering जो core Engineering ब्रांच है वो पूरी Engineering का हार्ट है। ऑटोमोबाइल सेक्टर हो गया, कंस्ट्रक्शन लाइन में भी ले हो गया। कंस्ट्रक्शन लाइन में भी लोग Civil लेना इसलिए बंद कर दिए कि पहले Civil में बहुत पैसा था, दो नंबर के पैसे थे। आप उस माइंडसेट से कभी मत जाओ जॉब करने कि इसमें दो नंबर के पैसे हैं, इसमें ज़्यादा पैसे हैं। एरिया ऑफ इंटरेस्ट की मैं हमेशा बात करता हूँ, तो इंटरेस्ट अगर आपको है, अगर आप इंटरेस्ट सही से लेते हो, जिस भी ट्रेड में इंटरेस्ट लेते हो उस ट्रेड में जाते हो, तो शायद आपके लिए बेटर होगा। देखो, अगर आप Civil से कर रहे हो और Civil में थोड़ा सा इंतजार करना कर लो कि हाँ चीज़ें बेटर होंगी तो हो जाएंगी। अब आने वाला टाइम मैं बता दूं, इन कोर इंजीनियर्स के लिए, अच्छे कोर इंजीनियर्स के लिए तरसेगी इंडस्ट्री। और जो लोग स्किल्ड होंगे, जो मतलब नॉलेजेबल लोग होंगे, उनको ईजिली जॉब मिल जाएगा, उनका करियर ईजिली चल जाएगा, उनको हर चीज़ ईजिली प्रोवाइडेड हो जाएगी। और शायद हम लोग वहाँ पिछड़ जाएंगे, जो लोग रहेंगे कि नहीं हम किए ही नहीं Engineering. कंप्यूटर साइंस के पीछे मत भागिए। core Engineering बहुत इंपॉर्टेंट है। core Engineering मतलब समझ लीजिए कि Engineering की जान है। Electrical engineering, mechanical engineering, civil engineering, electronics engineering, ये सारे Engineering जितने भी ट्रेड हैं, core Engineering ट्रेड हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और आने वाले टाइम में डिमांड और बढ़ने वाली है। देखो, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स इंडिया में आ रही हैं, बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स आ रही हैं, बहुत सारी नई टेक्नोलॉजी आ रही है। जैसे ऑटोमोबाइल सेक्टर में ईवी है, इलेक्ट्रिक स्कूटर है, इलेक्ट्रिक कार है, इलेक्ट्रिक बाइक है, two wheeler, three wheeler, four wheeler electric में आ रहे हैं। टाटा ने अपनी नेक्सॉन लॉन्च किया, उसका टाटा टियागो भी आ गया है, अब एक आध और गाड़ी भी लॉन्च करने के मूड में है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल। तो वो जो शिफ्टिंग है ना, उस शिफ्टिंग को आपको समझना पड़ेगा। जब तक आप उस शिफ्टिंग को नहीं समझोगे, उस शिफ्टिंग किस तरह से काम करती है, उस शिफ्टिंग के लिए आप एलिजिबल हो या नहीं हो, वो शिफ्टिंग किस तरह से मूव ऑन करेगी, वो चीज़ें किस तरह से काम करेगी, जब तक आप वो नहीं समझोगे और जब तक उस पर काम नहीं करोगे, शायद आपका करियर आगे नहीं जा पाएगा, शायद आप अपनी लाइफ में आगे नहीं जा पाओगे, शायद आपको समझ नहीं आ पाएगा कि हम अपने करियर में कर क्या रहे हैं। और ऑब्वियसली जो core Engineering ब्रांच है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इंडस्ट्री के लिए। बट हम सब लोगों का माइंडसेट वही डायरेक्शन में जा रहा है कि जो अब वही कहानी मुझे लग रहा है, देखो इंडस्ट्री एक बदलाव के दौर से गुजर रही है। core Engineering पिछले सात आठ सालों से बहुत मार्केट डाउन रहा है, लोग बहुत जॉबलेस रहे हैं, बहुत प्रॉब्लम्स आई हैं, लेकिन आप उससे डरो मत। core Engineering में जॉब है, लेकिन आप पहुंचो तो सही, कंपनी तक पहुंच ही नहीं पा रहे हो आप, आपको लग रहा नहीं यार हम जो कर रहे हैं वो बेटर है, इससे बेटर तो कुछ है ही नहीं। जब तक आप वहां तक पहुंचोगे नहीं, जब तक आपका माइंडसेट वहां तक नहीं पहुंचेगा, तब तक आप core Engineering में कैसे जाओगे। core Engineering में जॉब का रेशियो बढ़ गया, पिछले साल से अब टेन टाइम्स बेटर इस साल प्लेसमेंट हुए हैं, लोग जॉब पाए हैं। कमेंट करके आप लोग बताते हो कि मैं Civil में जॉब नहीं मिली, Electrical में। आप मेरे को ये बताओ क्या ऐसी कमी है कि आप इंटरव्यू नहीं दे रहे हो, क्या ऐसी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपको लग रहा है कि आ, मतलब मैं इस Engineering में फिट नहीं बैठ रहा हूँ? कोई तो दिक्कत होगी। कभी बैठ के सोचा आपने कि मैं Electrical Engineering किया हूँ, मैं कैसे जाऊँ, मैंने Mechanical Engineering किया, मैं क्या करूँ लाइफ में? कभी आपने बैठ के सोचा? नहीं सोचा। यही वो कारण है, यही वो प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये चीज़ें हो रही हैं। अगर आप जानोगे नहीं, समझोगे नहीं, एनालाइज नहीं करोगे तो चीज़ें किस तरह से काम करेंगी? प्रॉब्लम ही है ना आपके लिए। तो core Engineering अगर आप कर रहे हो, सही से कर रहे हो, तो Future Scope अच्छा खासा है, फ्यूचर में जॉब मिलेगा, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां आपको हायर करेंगी। तो बस इतना ही आज की video में, और होप कि आपको समझ में आ गया होगा जो मैं समझाना चाह रहा था कि ब्रांच बेकार नहीं है, बस हम लोगों ने माइंडसेट बना लिया कि ब्रांच बेकार है। देखो जॉब मिलेगी, ऐसी बात नहीं कि जॉब नहीं मिलेगी, सबको जॉब मिलेगी, थोड़ा टाइम तो दो अपने आप को, स्किल करो ना, स्किल अप करो ना, तभी ना जॉब मिलेगी। तो बस video में इतना ही। होप गाइस video आपको पसंद आएगी। जो लोग Telegram पे हो, Career Adda channel Telegram पे भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, कमेंट में पिन कर दे रहा हूँ, Telegram पे भी जाके ज्वाइन जरूर करें। Thank you.